हलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका ची गुरुची में, मेरा नाम वर्षा है और आज मैं आपके लिए एक और इन्फोमेशनल वीडियो निकर किया गली हूँ जैसा कि हम सब जानते हैं देश भर में बहुत सारे बच्चे UPSC Civil Services Examination की प्रपरेशन कर रहे हैं और ये बच्चे जी जान से एक्जामिनेशन की प्रपरेशन कर रहे हैं तो आज हम सबसे पहले UPSC Civil Services Examination जिसे हम IAS Examination के बारे इतनाम सी भी जानते हैं उसके बारे में पहले हम थोड़ा सजानेंगे फिर हम वीडियो में आगी बढ़ेंगे UPSC Civil Services के Examination जो आते हैं वो दो parts में होते हैं Examination इसके बाद Interview अलग होता है यानि total 3 stages होती है इसके Examination की Number 1 पर आता है Prelims, Number 2 पर आता है Mains और Number 3 पर आता है Interview अब Prelims के बाद करें तो Prelims में आपका Paper आता है Objective Paper इसके बाद Mains जो होता है वो आपका Subjective होता है Prelims में आपके दो Paper आते हैं GS का Paper, CSAT का Paper जो की Objective होता है इसके बाद जो Mains Paper होता है Mains में आपके काफी सारे exams होते हैं जी हां Optional Subject के Paper होते हैं आपके GS के Paper होते हैं आपके Qualifying Nature वाले Paper होते हैं Language Paper होते हैं इसके बाद आता है Interview आए एस Examination का Interview तो पूरे इंडिया में काफी जादा Famous है कितना Tough माना जाता है Personality, Development, Classes इसके लिए बहुत जादा सरूरी है Students के लिए और इसी के साथ इसके Paper में Negative Marking भी होती है तो प्लीज, Answers गलत मत कीजिए, गलत आंसर टिक मत कीजिए अगर आप Question में बिलकुल Sure है तब ही उस Question को आप चौरम कीजिए उस Question को Attempt कीजिए Otherwise Negative Marking से, 0.1 Negative Marking से भी आपके Ranking में काफी असर पड़ता है लखो रंकिंग में असर पड़ता है जी हां, त्रवेंद्रम जिसे पहले तिरुवनंधपुरम के नाम से भी जहना जाता था ये भी काफी ज्यादा Famous है अपने Education के लिए और साथ के साथ अपने Visiting के लिए भी प्रावल के लिए भी काफी ज्यादा Famous जभा है यहां पर घूनने की काफी ज्यादा Famous Temples है यहां पर, Peaches है यहां पर और साथ के साथ यहां पर बहुत सारे बच्चे पढ़ाई भी कर रहे हैं Entrance Examination, Medical Examination, Civil Services सभी तरीके के Examination की प्रप्रेशन कर रहे हैं तो दोस्तों हम अरड़ी एक वीडियो अप्लोड कर चुके हैं जहां हमने हर इंस्टिउट जो टॉप के इंस्टिउट इंसे बारे में उसी एक वीडियो में आपको बताया है ranking wise, कौन सी rank पर कौन सा institute है, उनका address, उनकी contact details, सब कुछ हम ने दिया है और हर institute के बारे में एक shock कर details भी ली है तो उस वीडियो का link नीचे description box में मौझूद है, आप उस वीडियो को देख सकते हैं जहां ranking wise हर institute के बारे में आपको एक ही वीडियो में पता दिजाएगा इसके अलावा हर institute के बारे में individual video जहां in detail information पहुचू है, information बताई गई है, आपको उस institute के बारे में वो वीडियो भी हम upload कर चुके हैं, आप उन वीडियो को भी हमारे चैनल पर वज़िप कर सकते हैं इससे पहले आप ये list देख सकते हैं, इंग wise कौन सी rank पर कौन सा institute है, हम वो वीडियो आपके सामने, हम वो link आपके सामने रिखा सकते हैं, वो list, उस list में कौन सी rank पर कौन सा institute है, आप ये देख सकते हैं दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं Talent Academy की, Talent Academy पूरे त्रवेंद्रम में UPSC Civil Services की प्रपरेशन के लिए second rank का सबसे अच्छा कोची इंस्टिउट है, यानि ये institute second rank पर आता है और ये सबसे अच्छा कोची इंस्टिउट है, UPSC Civil Services की प्रपरेशन के लिए यहाँ पर, अगर इन और बहुत ही Simple Language में प्रवाइब किया जाएगा, इसके बाद आपको Test Series प्रवाइब की जाएगी, Test Series में आपको Question Bank प्रवाइब किया जाएगा, जहां आपको ज्यादा से यादा प्राक्टिस करनी होगी Questions की, ताकि आपको पता लगे paper के से वे में आता है, इसके अलावा, आ आपको Marks प्रवाइब किये जाते हैं, जिससे आपको एक real exam का experience मिलता है, आपको पता लगता है कि reality में इस exam में किन-किन मुश्किलों का सामना बच्चो को करना पड़ता है, और किस pressure का सामना करना पड़ता है, इसके बाद आपको यहाँ पर जो Test Series की result दी जाती है, वो result प् आपने weak areas और strong areas डोनों का पता चलता है, वीक areas को आपको improve करने के लिए तरीके बताए जाते हैं, individual basis पर, तो आप समझ सकते हैं, यह institute इतना जादा अच्छा है, क्यों है, वो भी आप समझ सकते हैं, इनकी details आपके सामने screen पर मौझूद है, आप इने विजट कर सकते हैं, सब्सक्राइब कीजिए और bell बटन को प्रेस करना पर पिल्कुल मत भूलिए, क्योंकि हम लोग बहुत जादा महनत करके आपके लिए ये वीडियो लेकर के आती हैं, मिलती हूँ अपनी अगली वीडियो में, जहां हम बात करेंगे, एक नई location की, एक नई वीडियो की, एक नई information के साथ हम मिलेंगे, तब तक के लिए अपने preparation को जारी रखिये, all the well